हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वर्तमान में रासवा सांसर ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार बिवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पत पर उत्तरप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था किस तरह से मुक्तार अंस सिंग मकनु सिंग मुडियार गाउं के थे जो उसी थाना छेत में पड़ता है और वो हर्शंकर तिवारी के सूटर थे सत्तर कसी के दसक में जितने बड़े मर्डर हुए साधू सिंग मकनु सिंग करते थे यह उनका गुर्गा था इसको बदमासी कबड़ा सौक था तो यह बड़े गाइन लीडर मिल गए उसमें था उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को थाकुर रंपस सिंग की हत्या उनके भ यह जब वहां मर्डर हो गया उसके भतीजों ने किया तो 10 अक्टूबर 85 को मकनु सिंग को रंपस सिंग के बेटों ने जिसमें में था त्रिभून सिंग और उधा ब्रिजेश सिंग उसके बाप का मर्डर हुआ था धौरारा में एक साहाप सिंग होते थे इन सब लोगों न मिल करके मकनु सिंग का मर्डर कर दिया जो में गुरू था मुक्तार अंसारी का और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला इसका नाम तो नहीं आया लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था दो जनवरी 86 को थाना साहिद पूर छेतन में जब इसने दो भाई ब रंपः सिंगह के बेटी थे उनको मार दिया फिर मुक्तार ने इनका बेटा रंपत जिंदर सिंग बनारस चरस सब्सेंदा इसके गेट पर मारा और उसके बास साधू शब्डू सिंग जो था अब इसका गुरू था मुक्तार का और अपना अफजाल अंसारी विधायक बन चुका था, उसके प्रयास से ये जेल से आगे हास्पिटल में, उनके पत्नी को बच्चा हुआ था, सुबह सुबह एक गाड़ी पहुंचती अमबेस्टर, उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है, और साधू सुंके उहीं म मार दिया, और साहब शिंग लेगया धानापुर, वहां दो मार दिया, इस तरह से साधू मकनु गैंग समाथ हुआ, तो उसकी गैंग की कमान समभा ली मुक्तार अंसारी ने, उधर ब्रजेस और त्रिवुन मिल गए थे, इन दोनों के गैंगवार में, दर्जन नहीं, हंड में लोग मरें, तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई, लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके, एक बड़ा बदमास बना, अपने भाई, अफजाल अंसारी के सायोग से, वह 85 में विधायक बन गया, कम्रिस पार्टी से, अब 93 में अच्छा उसी दोरान, 93 में ये चुनाव लड़ना चाता था, और उस समय कासी राम जी यो मुलायम सिंह समझावता किया, एक नारा चला, मिले मुलायम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम, मुक्तार चाता था गाजीपूर सदर से चुनाव लड़ना, मानवर कासी रा इसके मुक्तार अफजाल ने सोर्स लगा करके कि गाजीपूर सदर मुक्तार को मिल जाए, मुक्तार जेल में था, मानवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये, उन्होंने अपने एक सायोगी बिस्वनात नाम मुनीब दलित, उनको जनरल सीट्रे टिकट दिय बीस नॉम्बर 93 को सुबस चुनाओं के लिए ओट पड़ना था, और 19 की रात में 11 बजे बिसुनात राम मुनीब दलित घर से निकले, और दो गाड़ियां आती है मोटर साय के लिए, और अतला अतल गोली मारती है, मुक्तार अंसारी ने मारवाया, क्यों? उनको टिकट नह मांड हो गया, जब काउंटर मांड हो गया, और 94 में बाई एलक्षन हुआ, तो कासी राम जी ने टिकट दिया कालासनात यादो को, और रोते हुए पहुचे किसा मुक्तरवा मार देगा, उस चुनाओं ये आतंग था, कि टिकट मिला स्योर जीतना था, और कालासनात यादो मैं कुछ का नाम बता दू, जावी धामर डीजी हुए, चार दिन, पंद्रा दिन, जमाल अश्रफ बीस दिन, संदीव सालूं के दो मां, अभै संकर चार मां, बिरंदर कुमार अठाइस दिन, अविनास चंद्रा दो मां, अखिल कुमार आज कल ये डीजी हैं, एक मां, छिए पाज पाच महीन ऽ दिन, सुभाज दूबे एक महीन बीस दिन, वीके गर्ग चार महीना दो दिन, वैवोक्रिष्णा दो महीना आठ दिन, आनंद कुलकनड़ी दो महीना दस दिन, रविसंकर छभी एक महीना दो दिन, और जस यस् DOD सिं एक दिन, तो मुख्तार ने य तो जिसके हमसार काम करने और सही बात इसका काम क्या था अपराद और जो सिपाही इसने भरती कराए मैं एक साफ बना चाहता हूं कि पॉलिटिकल के अलामा जो इसने भरती कराए जो फूलिस फोर्स को क्रिमनलाइज किया तो इसके क्राइम को बढ़ाने में इसको मजबूत ब समय आईज़ि लाटर होता था संसदी चुनाओ हुआ और आज़िल लाटर ही नोडर पसर होता है हमारे पूरे प्रदेश ने बहुत अच्छा गाजीपुर में चुना होता था, मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए, जैसे सुबह चुना हुआ, महमदाबाद इसका जो अपना मिंकस्बा है, एक बियार थे बीजे पीके अवरकर, उनको एक सेंतालीस धरड़ा धर गोली मारी दहसत हो जाए, तमंचस मार सकते थे, एक सें तालीस मार दिया, दस्यों भूत पर बाहर ये कैसें तालीस धर दना दन इसके जितने गुर्गे अताउर रहमान बाबू, सहाबू, मुन्ना बजरंगी, ये सब चल रहे थे, और दीपक सरमा एस पी थे, रोकने का प्रयास नहीं, और मुझे आईजी जोन को भेजना पड़ केल मीना को, लेकिन तब तक मुक्तार अपना काम कर चुका था, और ये 2004 में, ये सांसद बन गे, मैंने रेकमंट किया था, ये गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मान कर दिया जाए, लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी, तो इस तरह से, दूसरा कहना चाहूंगा, एक 2004 की बात है, जनवरी, इसने लाइट मेशीन गन मंगवाई, और जिससे कि क्रशनानंद राय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए, पाउरफुल उपन होता हमारा इंफेंटरी का, उसके बाद चो 600 गोली पर मिनेट फायर करती है, इसका गनार था मुन्नार यादो, उसके माध जिसको मनमोहन सिंग सरकार आते ही उसको खतम किया गया, तो पोटा का मुकदमा कायम हो गया है, और उसके बाद जैसे पहाड़ तूट पड़ा हो, और मुलाहिम सिंग जी ने अपना एड़ी जी लान ओडर थे एक डीजी को, उसको इतना प्रताडित किया गया डिप्टी ए मुझ चुका था, प्रेजक्यूशन के लिए सासन में आया, मानने मुलाहिम सिंग जी ने मुक्तार अंसारी को प्रेजक्यूट नहीं होने दिया, परमिशन नहीं दिया, मुननर यादो और बावुल याल यादो को ददद साल के सज़ा होती, इसारी पलिटिकल पार्टी चा हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरा दिया हैं, उसे आपने तो आप मुक्तार अंसारी की मौत का कारण क्या मानते हैं? जोगी आदितनात लाए, समाजबादी पार्टी तो इसको पालती रही, आपको याद होगा जब मुक्तार अंसारी को लाया जा रहा था पंजाब से, तो अखलेस काते थे कि रास्ते में कहीं इसको गाड़ी न पलट दी जाए, अतिकाहमद के बारे में अखलेस नहीं का था गाड़ी ने पलट दी जाए, लेकिन अखलेस यादो कांग्रेस नहीं देखेंगे क्रिशना रंदाज की पतनी पर क्या भी था, जो इसने धरजनों माडर किया, पुलिस वालों का माडर किया, उनके परिवार का भीयत है, तो केवल एक ओट बैंग के राजनीत के लिए प्र लोग हैं, जो उससे, जो ओट बैंग के सौधागर हैं, और कांग्रेस तो वही है, जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी, और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगाई है, जिसने इसको इतना मजबूत बनाया, और जेल में, गाजीपूर जेल में मुलायम सिंग जी तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई, दिन दाड़े ओभी एक संताली चली थी, तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतिही कामद असरप का कोई रोल नहीं है, एक फोटो वाइरल हुई थी, अतिही के घर जाकर उसके कुत्ते से हाथ मिला वाली, जितने बड़े बादमास उत्तर प्रेस के, उसको समाजबादी पाला, इतने नहीं, चंबल के डगायत, चहो निर्भो गुजर हो, ददुआ ठोकिया हो, मैंने का नहीं, ददुआ के बाई और उसके बेटा और भाईयों को मुलायम सिंगने समाजबादी में, उस समय दिया, जब ददुआ पर साथ लाग का इनाम था, फरार था, तो इवन एलक्षन जब आते थे, तो चंबल के डगायत फरमान जारी करते थे, समाजबादी पार्टी को उच्म देते थे, निर्भो गुजर इतना वो पापुलर हो गया था, मीडिया चली जाती थी, तो काता जतने माफिया कुछ मारे गए, एक कुछ जेल में हैं, बाकी की हिम्मत नहीं हो रही है, अब आए संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है, गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं, और हजारों करोड की संपत्यां अपराद से कमाई की अटाइच कर ली गई है, तो ये जोगी मुदी राज है, इसमें जीरो टालरेंस है, और ये आज इस्तिती ये बनी है, तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है, और जो पांच टिलियन की एकोनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं, कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे, उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा, जो गिया दितनात का होगा। जानकरी दी। केमरा प्रशन संजी बर्मा के साथ, पवन गौड नपक इटीन, दिल्ली।